हेलो एवरीवन, क्या हाल है? मेरा नाम है अभिनव और ये StreamLocator hub दिखने में वाईफाई राउटर, लेकिन वाईफाई राउटर से कहीं ज्यादा, ज्यादा ही ज्यादा। इसकी खास बात यह है कि वर्ल्ड वाइड जितना भी Streaming Services का कंटेंट है ये आपको अनब्लॉक करके दे देता है बिना किसी vpn के, बिना किसी स्पीड डाउनफॉल के। क्योंकि जब आप vpn use करते हो तो स्पीड डाउनफॉल हो जाती है और आपको क्वालिटी भी नहीं मिल पाती। और इसकी सबसे मस्त चीज पता क्या है, जब आप इस पे यूट्यूब देखोगे और True Techy चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको तगड़ी तगड़ी वीडियोस मिलेंगी। वैसे कुछ सेंस थी इस बात की, लेकिन सब्सक्राइब कर लो। अब देखो ये काम कैसे करता है। एग्जाम्पल के तौर पे BBC iPlayer, जो कि यूके बेस्ड सर्विस है और यूके के बाहर वो बिल्कुल काम नहीं करती। अगर आप उसको यूज करना चाहते हो तो आप vpn use करोगे, लेकिन वहां पे स्पीड डाउनफॉल हो जाता है और वो तब भी काम नहीं करता ढंग से। लेकिन इसके साथ अगर आपने इसको अपने राउटर या मोडम के बाद लगाया हुआ है और इससे अपने डिवाइसेस कनेक्ट किए हुए हैं, चाहे वो iOS हो, एंड्रॉयड हो, विंडोज़ हो, एप्पल टीवी हो, एंड्रॉयड टीवी हो, मतलब जितने भी डिवाइसेस है वाईफाई कैपेबल हैं, उन पे ये काम करता है। और जस्ट इसका ही कमाल है, आपकी लोकेशन ये ऑटोमेटिकली रिलोकेट कर देता है, आपको यूएस में पहुंचा देगा। अगर आपको BBC iPlayer देखना है, अगर आप नेटफ्लिक्स यूएस देखना चाहते हो तो ये वहां पे शो करेगा कि आप यूएस में हो, आपको यूएस वाला नेटफ्लिक्स देखने को मिलेगा। ऐसे ही अमेजॉन प्राइम, और यहाँ पे 62 प्लस सर्विसेज हैं जिसमें अराउंड 25 तो फ्री हैं, 30 सब्सक्रिप्शन बेस्ड है, that means Netflix, Amazon Prime जिनके आपको सब्सक्रिप्शन लेने पड़ते हैं। और यहाँ पे जो 7 सर्विस हैं उनके लिए आपको केबल कनेक्शन चाहिए, तो 7 तो हटा दो, अब बची 55 सर्विसेज हम इसके साथ यूज कर सकते हैं। बाकी जो नॉर्मल हमारा यूज रहता है, फॉर एग्जांपल हम क्रोम चला रहे हैं, गूगल, कुछ भी चलाते हैं, वो सब कुछ तो इसके साथ एक्सेस हो ही जाएगा। मेरे हिसाब से काफी कुछ समझ आ गया होगा, तो अब अनबॉक्सिंग करके सेटअप करते हैं। अंडों की ट्रे, सबसे ऊपर यूजर मैनुअल, और ये एक प्लग एंड प्ले डिवाइस है, मतलब बच्चे भी लगा सकते हैं, वैसे आजकल बच्चे ही लगा रहे हैं। पावर एडेप्टर, अपना main streamlocator hub, at last एक ईथरनेट केबल, अंडे की ट्रे खाली। StreamLocator hub wifi router जैसा ही दिख रहा है, लेकिन 4 एंटीनाज, मतलब काफी ज्यादा एग्रेसिव डिजाइन लग रहा है। ऊपर StreamLocator की ब्रांडिंग, यहाँ पे काफी सारे लाइट इंडिकेटर, जितने भी इसमें फंक्शंस हैं। पीछे आपको power port, WPS button, reset button, WAN port, जहां पे आपका जो ISP यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर वाला जो मोडम केबल होगा या फिर आप उसको ईथरनेट केबल बोलते हो, वो प्लग इन होने वाला है। बाकी जो 4 पोर्ट है लैन 1 से लैन 4 तक, यहां से आप अपने कोई भी पीसी को वायर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। यूएसबी 3.0 पोर्ट है अगर आप अपने वाईफाई नेटवर्क पे ही कोई डेटा शेयर करना चाहते हो। नीचे की साइड आपको वॉल माउंट का ऑप्शन भी दिया गया है। 4 antennas, dual band wifi up to 867 Mbps तक की speed, which is amazing. Setup करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मेन मॉडम के साथ इसको कनेक्ट करना है।
उसके बाद इसको पावर सप्लाई दे देनी है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इसको वायरलेसली सेटअप कर लो, और अगर वायर्ड के साथ सेटअप करना चाहते हो तो बॉक्स के अंदर ईथरनेट केबल है। And the best part is आप किसी भी आईओएस, एंड्रॉइड, विंडोज, मैक, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे इसको सेटअप कर सकते हो और यूज कर सकते हो। तो मैं वैसे तो पीसी पे करने वाला हूं, लेकिन एक बार आपको आईओएस डिवाइस पे भी दिखा देता हूं। अगर आप इसको वायरलेसली कनेक्ट करना चाहते हो या अपने पीसी के साथ भी, मैं वायर्ड के साथ करूंगा, तो सिंपली आपने यहाँ पे जाना है, StreamLocator आपको मिलेगा और जो आपको आईडी पासवर्ड डालना है आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा आईडी StreamLocator और जो पासवर्ड है gostream exclamatory mark. Description box में भी है, आपका डिवाइस यहां से कनेक्ट हो जाएगा। तो वाईफाई से सेटअप करना है तो यहां पे दोनों बैंड आपको मिल जाते हैं। जो StreamLocator 2 है वो है 2.4 गीगाहर्ट्ज और जो StreamLocator है वो 5 गीगाहर्ट्ज। हम वायर्ड कनेक्शन के साथ सेटअप करने वाले हैं, तो सिंपली आपने लैन पोर्ट में इसको प्लग इन करना है और उसके बाद अपने पीसी के साथ कनेक्ट कर देना है। अब आपने अपना ब्राउजर ओपन करना है, जो भी ब्राउजर आप यूज करते हो, और वेबसाइट पे जाना है go dot streamlocator dot com पे। जैसे ही वहां पे जाओगे आपको ये शो करेगा कि अनपैक करो और अपने StreamLocator hub को अपने आईएसपी मॉडेम या राउटर के साथ कनेक्ट करो। तो मैं कनेक्ट कर चुका हूं, यहां पे मैं एंटर कर जाऊंगा। एंटर करने के बाद ये नेक्स्ट पेज पे जाएगा, जहां पे ये एक एक्टिवेशन कोड आपसे मांगेगा। तो इसके बॉटम पे आपको एक एक्टिवेशन कोड मिलता है जो कि इसकी मेन जान है। जस्ट आपने वो यहाँ पे डालना है और सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आपको साइन अप करना होगा, तो ऑलरेडी मैं इसको डेढ़ महीने से यूज कर रहा हूँ, मैंने आईडी बनाई हुई है, तो मैं साइन इन करूंगा। आप साइन अप कर सकते हो, सिंपल प्रोसीजर, ईमेल आईडी डालनी है, पासवर्ड डालना है, दैट्स इट. और लास्ट पेज पे ये आपसे कहेगा अगर आप नेटवर्क नेम चेंज करना चाहते हो, तो मैं नहीं कर रहा, मैं नेटवर्क नेम StreamLocator ही रख रहा हूँ, लेकिन पासवर्ड यहाँ पे मैं चेंज कर रहा हूँ और नेक्स्ट कर दूंगा। और ये सेटअप कंप्लीट हो चुका है, मतलब इतना ज्यादा सिंपल है। अब बात आती है अगर हमें किसी स्पेसिफिक सर्विस की स्पेसिफिक कंट्री सेलेक्ट करनी है तो वो कैसे। तो जस्ट आपने वेबसाइट पे जाना है streamlocator dot com, description box में मैं सारे लिंक आपको दे दूंगा। जैसे ही वहां पे आप जाओगे आपने लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा, तो यहां से आप अपनी ऐप जो भी यूज करना चाहते हो उसकी लोकेशन को रीलोकेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल नेटफ्लिक्स को मैंने यूएस पे सेलेक्ट किया हुआ है, डिज्नी प्लस को यूके पे सेट किया हुआ है, तो जो भी ऐप आप यूज करोगे वो उस कंट्री का कंटेंट ही आपको शो करेगी। अब डेमो पे चलते हैं कि ये एक्चुअल में काम करेगा या नहीं। तो BBC iPlayer पे चलते हैं। तो मैंने अपने पीसी और मोबाइल को अभी डायरेक्टली आईएसपी मॉडेम के साथ कनेक्ट किया है और ये बार बार एरर शो कर रहा है। इवन फोन पे तो ये कह रहा है कि आप आउटसाइड ही हो लोकेशन के। अब क्या है कि अपने StreamLocator से कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि ये चलता है या नहीं। तो StreamLocator से जैसे ही मैंने कनेक्ट किया, ऐप भी ओपन हो गई और जो कंटेंट था वो भी डायरेक्टली प्ले हो गया। जस्ट आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए उन प्लेटफॉर्म्स के वो आप डायरेक्टली ले सकते हो, क्योंकि जब लॉगिन हो जाता है तो सब्सक्रिप्शन लेना कोई बड़ी बात नहीं है। वहीं अगर नेटफ्लिक्स की बात करें तो नेटफ्लिक्स को अगर मेन आईएसपी मॉडम के साथ कनेक्ट करते हैं तो जो इंडिया की लोकेशन के हिसाब का कंटेंट है वो शो होता है। जैसे ही StreamLocator पे जाते हैं, मैंने यूएस लोकेशन यहाँ पे रिलोकेट की हुई है, तो कंटेंट की जो रिकमेंडेशन एंड सजेशंस हैं वो कंप्लीटली चेंज हो जाती है। और जितने भी फ्री सर्विसेज है उनके साथ भी यही है। अगर आप कनाडा वाली सर्विस सेलेक्ट करोगे तो अलग कंटेंट, जर्मनी की सेलेक्ट करोगे अलग कंटेंट, यूएस की अलग और यूके का अलग। तो मतलब टोटल खेल ये है कि इसके साथ कोई वीपीएन नहीं चाहिए। एक बार अपने अकाउंट को सेटअप कर लो, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है जैसे मैंने आपको दिखाया, रीलोकेट कर लो जहां जहां का कंटेंट आप देखना चाहते हो। और आप जब अपने डिवाइसेस पे, चाहे वो Android, iOS, Mac, Android TV, Windows, कहीं भी आप यूज़ करते हो, कंटेंट उसी लोकेशन का शो होगा जो आपने सेलेक्ट की हुई है। एंड एट लास्ट काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि स्पीड में डाउनफॉल तो जरूर आता होगा, इसमें इनबिल्ट वीपीएन का जुगाड़ है कुछ, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी मैं आपको शो कर देता हूँ, आईएसपी के साथ जो स्पीड आ रही है वो एग्जैक्ट इस राउटर के साथ आ रही है, मतलब स्पीड में कोई भी डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। जो भी स्पीड है वो एग्जैक्ट ये बाईपास करके दे देता है। और जो कंट्रीज को ये सपोर्ट करता है, US, UK, Germany, Switzerland, Canada, France, Italy, South Africa, South Korea, Turkey, Brazil और भी बहुत है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में streamlocator डॉट कॉम का लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके चेकआउट कर लेना अगर आप किसी स्पेसिफिक कंट्री का कंटेंट देखना चाहते हो और वो कंट्री यहाँ पे अवेलेबल है, then this is the best deal for you. इसकी जो प्राइसिंग है वो अराउंड सिक्सटी फोर हंड्रेड है। ज्यादा है? नहीं, ज्यादा नहीं है, क्योंकि इसके साथ आपको वन ईयर का प्लान मिलता है, उसके बाद आप इसको रिन्यू करते हो बहुत नॉमिनल कॉस्ट पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो भी मैं आपको दे दूंगा, इसका जो परचेज लिंक है वो भी दे दूंगा। बेस्ट पार्ट इज कि वीपीएन यूज करने पड़ते हैं, वो किस्सा बिल्कुल खत्म हो जाता है और जो स्पीड है उसमें भी कोई डाउनफॉल नहीं आता। तो परचेज लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप इसको परचेज करना चाहते हो तो वहां से कर सकते हो। तो ये था overall video regarding streamlocator hub, जो कि काफी तगड़ा डिवाइस है। तो अगर वीडियो पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दो, INSTAGRAM हैंडल फॉलो कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.